गंगुबाई काठियावाडी में आलिया भट की परफॉर्मेंस से काफ़े इंप्रेस है संजलीला भनसाली दुबारा कर सकते हैं एक साथ काम क्लोस सोसस ने आलिया को लेकर कह दी बड़ी बात क्या है पूरी खबर आईए जानते है संजलीला भनसाली पीरियड ड्रामा फिल्में बनाने के लिए जाने जाते है वेल उनकी अपकमिंग फिल्म गंगुबाई काठियावाडी पहली फिल्म है जिसमें संजलीला भनसाली और आलिया भट एक साथ काम कर रहे है सूत्रों से मिली जानकारी के मताबिक दोनों का साथ काम करने का अनुभव बहुती अच्छा साबित हुआ है फिल्म से जुड़े लोगों का कहना है कि इस फिल्म में आलिया ने अपनी अब तक की सबसे अच्छी परफॉर्मेंस दी है बॉलिवड हंगामा में छपी एक रिपोर्ट के मताबिक इस फिल्म से जुड़े एक सूत्र ने बताया है कि आलिया का भिनय इस फिल्म में इतना बहतरीन है कि वो इस फिल्म में अपने रोल के लिए जरूर कई बड़े पुरसकार जीतेंगी जिसमें नाशनल अवार्ड भी शामिल होगा इस फिल्म में आलिया ने जिस तरह की भाशा का इस्तमाल किया है शायद ही उन्होंने पहले कभी ऐसी भाशा का इस्तमाल किया होगा उन्होंने इस फिल्म के लिए पहले से सीखी हुई कई चीजों को भुलाया है सोसिस के मताबिक आक्ट्रिस और नर्देशक क के तौर पर आलिया और संजलीला भंसाली के बीज इतना अच्छा बॉंड बन गया है कि दोनों एक और प्रोजेक्ट में साथ काम करने के लिए डिसकस कर रही है वल संजलीला भंसाली अपने डिरेक्शन और आलिया अपने आक्टिंग के कारण फेमस है और ऐसे इन दोनों का एक और फिल्म के लिए जुड़ना वाकई में देखने लायक होगा वही सोसिस के मताबिक गंगुबाई का ठिया वाडी में संजलीला भंसाली ने आलिया का बॉड़ी लैंग्विज और उनकी आवास को बिलकुल बदल दिया है वो गंगुबाई के किरदार में बिलकुल अ अलग तरह से बात कर रही है और उनकी चाल भी अलग हो चुकी है ये कहना गलत नहीं होगा कि ये फिल्म आलिया के लिए एक नई शुरुवात होगी फिलाल जिस तरह से खबरे सामने आ रही है फैंस के लिए एक्साइटमेंट लेवल और भी बढ़ गया है आप हमें बताए कि इस खबर को सुनने के बाद क्या आप भी फिल्म गंगोपाय काथियावाडी में आलिया की परफॉर्मेंस देखने के लिए एक्साइटड है पोस्ट करिए अपने कमेंस आलसो दो लाइक फॉलो और अन सब्सक्राइब तो बॉलिवर्ड नाव उन फेसबुक इंस्टग् आन यूट्यूब